नहुसकार दोस्तों सजन न्यू ओलेंड की तरफ से सभी किसान भाईयों को राम राम ये बई न्यू ओलेंड 37 फोर विल ड्राइव CRD आई इंजन के साथ जो के लॉंच हुआ है भी ना ट्रेक्टर तो पहला ट्रेक्टर आपने 9000 ट्रेक्टर जजज़र पर ये ट्रेक्टर बिल हुआ है और यहीं लॉंच होगा और यहीं जो डिलिवरी होगी वो भी दिखाएंगे इसी चैनल के थूँ आपको और ट्रेक्टर के बारे में जो फीचर हैं जो बदलाओ किये गए हैं जो CRD में लॉंच हुआ है उसमें जो मोड दिये गए हैं या फिर जो भी बदलाओ हैं ट्रेक्टर में एक एक करके दिखाएंगे बताएंगे वीडियो के मद दमसे जो भी किसान भाई नया चैनल पर जुड़ा हो तो किसान भाई अपने चैनल को सबस्क्राइब कर ले ताकि इस ट्रेक्टर की जो भी वीडियो होंगी या डेम मो की होंग या डिलेविरी की होंगी या जो भी कुछ होगा वह समय समय पर आप तक पहुँंच के तो शुरूत करते हैं भाई ट्रेक्टर के फ्रण्ट से लोग नुस्कार किसान बाईयों मैं सजन न्यू ओलेंड जजर से सभी किसान बाईयों का आर्दिक स्वागत करता हूं और भाई ये जो ट्रेक्टर अपना न्यू ओलेंड गाद सपन तीस फोर विल ड्राइव जो के नय अलोंच हुआ है तो पहला ट्रेक्टर हर्याने का 9000 ट्रेक्टर जजर पर पहुँचा है और इसकी जो लोंचिंग होगी या डिलिवरी होगी वो आपको दिखाएंगे इस चैनल के मदम से तो भाईयो यो आपका अशिरवाद है और सहयोग है कि जब भी कोई नया मोडल आया है वो आमे मोका मिला है 9000 ट्रेक्टर जजर को जो के पहला ट्रेक्टर लोंच हुआ है वो यहीं से शुरुआत की गई है चैवो 27 CRD हो या न्यू ओलेंड का 37 वहरीटेज एडिशन हो या फिर 37 फोर विल ड्राइव जो के अर्याने का पहला ट्रेक्टर जजर से 9000 ट्रेक्टर जजर पर पहुंचा है और 20 ट्रेक्टर के में जो जो बदलाव किये गए जो फीचर है वो सभी एक एक करके आपको दिखाए जाएंगे और आप तक पहुंच आएंगे तो सुरुआत करते हैं आपने ये जो इस ट्रेक्टर के ये स्टिकर वगएरा और जो ये नाम जो चेंज किया गया वो लुक वाइज एक डिफरेंट है और उसे अलग दिख रहा है पूरा ट्रेक्टर बोडी कवर की गई है और इस ट्रेक्टर में ये इट गाड वगरा लगाए गए हैं और जो फ्रंट फैंडर भी हैं और फ्रंट टायर पहले जो आते थे 37 में वो 11,4,24 का अता था लेकिन CRDI में 12,4,24 का टायर दिया गया है टायर साइज बड़ा गया है इसका और पिछला टायर इसमें 18,4,30 का दिया गया है और ये पिछले वेट 50,50 के जीगी तीन प्लेटे दी गई हैं और ये 75 आसपावर में ट्रेक्टर का इंजन है इसका और पिटी ओ आसपावर इसमें 69,1 ये दिखाई दे रहा है और पिछे से एवी तूबे हैं और जो असिस्ट हैं जैक लगा हुआ है डबल डिस्टिबूटर है ये वाल पिछे की साइड निकाली गई है और भई हैवी आइट भी ट्रेक्टर की जो पहले 27,57 अबाव से आइट में भी ट्रेक्टर उचा है और ये स्टिकर लगा हुआ 6 एर टी वारंटी तो 6 साल की ट्रेक्टर की इंजन और गेर की वारंटी है और टी वारंटी टी वारंटी मतलब थर्ड पार्टी को पहले क्या होता था कि ट्रेक्टर जो किसान भाई लेता था कि सेल कर देता था उस पर वारंटी वहीं पर खतम हो जाती थी लेकिन ये 6 साल की वारंटी उस किसान भाई को मिलेगी जो ट्रेक्टर को प्रोपरली टाइमली सर्विस वगएरा जो भी होगा वो थ्राइज डिलर्शिप पर ही होना चाहिए ये तीन प्लेटे साइड हैं अपने 50-50 केजी की बड़ा टायर है और ये एक बार यहां लेना भई ये अपना डीजल फिल्टर दिया गया है जो के सेंसर है इसके नीचे तेल में जो भी कचरा होगा है मला उट होगी तो वो सेंसर के थुरू आपके मीटर में अलार्म आएगा जिससे गया अपना यहां से तेल की सफाई करके प्रोपर तरीके से आगे सप्लाई पहुंचके बड़े डीजल फिल्टर दिये गये ही है दोनू है और यह एक बार यह दखाना हो यह डिफेंसल लोक बहुत सी कमपनियों में यह डिफेंसल लोक ने आता जो के आपने चपन तीस में डिफेंसल लोक दिया गया है और पूरी बोड़ी को कवर किया गया है साइलेंसर साइड में निकाल दीगी डोल की जो एर किलेनर था वो अंदर की तरफ ड्राई है आगे यहां जाली दीगी उपर और भाई यह बार दिखाएंगे इसको खोल गे टपे को सारा जो भी है और यह आइड्रोलिक फिल्टर का साइज बड़ा दिया गया है जो पहले ट्रेक्टर माते हो साइज चोटे देंगे और मैडिन ट्रकी मैडिन ट्रकी से ये इंजन अपना एक्स्पोर्ट होता है जो कि न्यो लेंड का पहले से वहाँ चल रहा था इनजन और यह फिल्टर गया जो साइज बड़ा गया है इनसे इस ट्रेक्टर की जो सर्विस होगी वह फस्ट सर्विस 600 गंटे पर और उसके बाद में 600-600 गंटे के बाद ट्रेक्टर की सर्विस होगी इससे समय की भी बचत होगी किसान की और पैसे की भी बचत होगी जिससे सिदा सिदाय हो एक फाइदा किसान को एक बार ये देखाना भई आप देखाओ मिट्रो मोड स्टाइल और आम दाएक सीट औरम रेस्ट के साथ दी विद शीट बेल्ट एक बार आप लगाओ मैं दिखता हूं किसी भी कमपनी ने शीट बेल्ट ने दी गई है अपने न्यू ओलेंड में उपन भी शतिस पेशल एडिशन और शपन तीस तीस थेचित पेशल एडिशन और शपन तीस